आप सबको ये तो पता ही है कि हमारा हार्ट धड़कता है तो अपने हर एक धड़कन के साथ ही ब्लड को पंप भी करता है, शरीर के हर एक ऑर्गन तक पहुंचाता है ब्लड को। आप में से हर कोई ये जानना चाहेगा कि जब दिल धड़क कर खून को पहुंचाता है शरीर के हर एक अंग तक, हर एक टिश्यू तक, तो हृदय से शरीर के अंगों तक खून को पहुंचाने वाला माध्यम क्या होता है, वो कैसे काम करता है और उसकी संरचना क्या होती है। और इस वीडियो में हम यही जानने का प्रयास करेंगे। देखिए, हमारे हृदय से जुड़ी रहती है शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाने के लिए रक्त वाहिकाएं, और यही रक्त वाहिकाएं शरीर से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हृदय में वापस भी ले जाती हैं। फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ब्लड वेसल वापस फेफड़ों की तरफ ले जाता है। फेफड़ों से यही ब्लड ऑक्सीजन लेते हैं और दोबारा से ये खून जाते हैं हृदय की तरफ, और हृदय दोबारा से इस ब्लड को पंप करके इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को शरीर के हर एक अंग तक पहुंचाता है। इसीलिए तो हार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे शरीर के लिए। देखिए, शरीर में फैली हुई ये रक्त वाहिकाएं तीन प्रकार की होती हैं, मतलब इन्हें हम तीन तरीके से पढ़ सकते हैं समझने के लिए। एक होता है artery, जिसे हिंदी में धमनी कहते हैं, दूसरा होता है कैपिलरी, और तीसरा होता है वेन्स, जिसे हिंदी में शिरा कहते हैं। देखिए, सबसे पहले जान लेते हैं कि इस हार्ट से खून को शरीर के बाकी अंगों तक ले जाने वाले artery का विस्तार कैसे हुआ है। देखिए, हृदय से लगा हुआ ऊपर की ओर ये जो बड़ी सी पाइप आप देख रहे हैं, इसे कहते हैं aorta. ये हमारे शरीर में ब्लड को पहुंचाने के लिए सबसे बड़ी रक्तवाहिका है। इसे आप हमारे शरीर का नेशनल हाईवे समझिए। ये सबसे मोटी रक्तवाहिका होती है जो कि ऊपर की ओर लगभग तीन सेंटीमीटर तक डायामीटर में होती है और नीचे आते आते एब्डोमेन में ये 1.8 सेंटीमीटर तक हो जाती है। देखिए, जब हृदय से ब्लड पंप होता है तो शुरुआत में ये बहुत ही हाई प्रेशर से aorta में आता है। इसीलिए जो aorta होता है, जो कि सबसे बड़ी artery होती है, उसकी दीवार कंपैरेटिवली ज्यादा मोटी होती है, जो ब्लड के तेजी से आ रहे प्रेशर को झेल सके। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इसी aorta से किडनी भी जुड़ा रहता है और ये aorta से दो artery निकल रही है, दो पैर की तरफ और दो हाथों की तरफ, और यही हाथों से जुड़ी हुई artery ब्रेन को चली जा रही है। aorta से जुड़ी हुई ब्रांच को artery कहते हैं और यही artery फर्दर और ब्रांचेस में बढ़ते हुए आर्टेरियोल्स बन जाता है, जो कि पतली पतली होती हैं। और ये आर्टेरियोल्स जब ऑर्गन के पास पहुंचती हैं, यानी टिश्यूज के पास, तो ये एक कॉम्प्लेक्स जाल बना लेती हैं, जहां पर इसे कैपिलरी कहा जाता है। ये कैपिलरी बहुत ही पतली पतली होती है और यही कैपिलरी टिश्यूज को ऑक्सीजन प्रोवाइड कराती है, जो ऑक्सीजन रेड ब्लड सेल्स के साथ बाइंड हो गया था, अब टिश्यू पर जाकर वहां पर टिश्यू को एनर्जी देता है। और इसी कैपिलरी से जुड़े रहते हैं, यानी इसी कैपिलरी के जाल से जुड़े रहते हैं, एक इससे थोड़ी मोटी रक्तवाहिका जिसे वेन्यूल्स कहते हैं। वेन्यूल्स जाकर जुड़ जाती है एक बड़े vein से और यही vein अब सीधा हृदय के इंफीरियर और सुपीरियर vena cava से जाकर जुड़ जाता है, जो कि वेन्स में सबसे बड़ी रक्तवाहिका होती है, जहां पर ये अब जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया था, जो ब्लड टिश्यू को ऑक्सीजन पहुंचा दिया था और जिसमें अब ऑक्सीजन की कमी थी, वह दोबारा से हृदय पर पहुंच जाता है। हृदय से दोबारा फेफड़े पर ऑक्सीजन लेता है, फिर हृदय पर आता है और फिर हृदय पंप करके दोबारा से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को शरीर तक पहुंचाता है। चलिए आप इतना तो समझ गए होंगे, अब आपको थोड़ा इसके anatomy भी पढ़ा देते हैं, ये बता देते हैं कि इसकी संरचना होती कैसे है। देखिए, blood vessels मेनली तीन लेयर से मिलकर बनी हुई होती है। ब्लड वेसल की बाहरी लेयर को कहा जाता है ट्यूनिका एक्सटर्ना, जो कि कनेक्टिव टिश्यू और इलास्टिक टिश्यू से मिलकर बनी हुई होती है। इसके बीच वाले लेयर को ट्यूनिका मीडिया कहते हैं, जो कि स्मूथ मसल और इलास्टिक फाइबर से बना होता है। इसी की वजह से blood vessels डायलेट और कॉन्स्ट्रिक्ट होती हैं। और इसके सबसे अंदरूनी वाले लेयर को ट्यूनिका इंटिमा कहते हैं, जो कि एपिथेलियल सेल से मिलकर बनी हुई होती है। पर ध्यान रहे, कैपिलरी केवल एक लेयर से मिलकर बनी हुई होती है, जो कि ट्यूनिका इंटिमा होती है। एपिथेलियल सेल्स से मिलकर बनी हुई लेयर, वही जो वेन्स होती हैं, उसमें एक स्पेशल फीचर और जुड़ जाता है कि इनमें blood vessels के अंदरूनी वॉल पर कुछ वॉल्व्स होते हैं, जो कि ब्लड के बैकवर्ड फ्लो को रोकने का काम करते हैं। इसी के वजह से ही वेन्स में ब्लड का फ्लो केवल एक ही डायरेक्शन में होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का हृदय की तरफ बहना। ये वेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर शरीर के बाकी अंगों तक नहीं पहुंचाते हैं। वेन्स का डायामीटर थोड़ा ज्यादा होता है और उनकी वॉल थोड़ी पतली होती है आर्टरीज की तुलना में। मैं ये समझ रहा हूँ कि एक बहुत ही छोटे से वीडियो में बहुत सारी जानकारी दे पाने में मैं सक्षम हो पाया हूँ। अगर ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करना।